सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें।
हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? Hope you are doing well. So चलिए कंटिन्यू करते हैं यूनिट 3 चैप्टर 10 के साथ, introduction to information systems. So देखिए, अपन कर रहे थे types of data models, right, database models, जिसमें we are already done with hierarchical model, network model, ये दोनों मॉडल्स अपने अच्छे से कंप्लीट हो गए थे। अब आज अपन शुरू करेंगे RELATIONAL DATABASE MODEL, right. सो आज का टॉपिक क्या है? RELATIONAL DATABASE MODEL. अब RELATIONAL DATABASE MODEL को डिस्कस करें उसके पहले थोड़े टर्म्स को रिकॉल करिए। मैंने आपको पढ़ाया था field, record, file and database, right. So quickly वो टर्म्स को रिवाइज कर लेते हैं। बेटा फील्ड क्या थी? फील्ड थी collection of characters, right. Collection of characters क्या थी? फील्ड थी। तो यहां पे एक कैरेक्टर है 2, ये कैरेक्टर किस में आ रहा है सर? ये कैरेक्टर आ रहा है रोल नंबर में। So roll number is a field. आप देखेंगे लक्ष्मण लिखा हुआ है, लक्ष्मण क्या है? Collection of characters, L A K S H M A N, right, collection of characters. ये किस में आ रहा है? नेम में। तो नेम भी क्या है? फील्ड है। तो I hope आप रिकॉल कर पा रहे हैं ये क्या है? फील्ड। सो अगर अपन देखते तो फील्ड में अपने पास क्या क्या दिया हुआ है सर? रोल नंबर एक फील्ड है, नेम एक फील्ड है, मोबाइल नंबर भी फील्ड है और एड्रेस भी फील्ड है। तो I hope आप क्लियर है, फील्ड क्या है? Collection of characters. फिर फील्ड के बाद अपन जा रहे थे किस पे? रिकॉर्ड पे। रिकॉर्ड क्या था? Collection of fields. तो यहां देख सकते हैं कि जब roll number, name, mobile number, address सबको एक साथ अपन देख रहे हैं तो अपने पास रिकॉर्ड बन के आ रहा है। तो अपने ये केस में आप देख सकते हैं ये मैंने लिखा है पूरा एक रिकॉर्ड है। This is one complete record, right. 2 Laxman seven four nine zero eight nine double three double three Ahmedabad, ये पूरा एक क्या है? स्टूडेंट का रिकॉर्ड है। ये पूरा क्या है? एक रिकॉर्ड है। एंड जब कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स अपन बोल रहे थे तो वो क्या हो रही थी? फाइल हो रही थी। तो आप देखेंगे कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स में क्या हो गया, ये पूरा एक रिकॉर्ड आ गया, ये दूसरा पूरा एक रिकॉर्ड आ गया, ये क्या एक फाइल है और इस फाइल का नाम क्या है? Student registration file. इस फाइल का नाम क्या है? Student registration file. अब फाइल को अपन और किस नेम से रेफर करते हैं सर? फाइल को अपन टेबल के नेम से रेफर करते हैं, फाइल को अपन रिलेशंस के भी नाम से यहां पे रेफर करते हैं, ठीक है। तो अब ये चीज एकदम क्लियर हो जानी चाहिए। और देखो कलेक्शन ऑफ फाइल्स क्या था? डेटाबेस था। तो ये कॉलेज का एक डेटाबेस बन रहा है, तो इसमें कलेक्शन ऑफ फाइल्स क्या हो गई? एक तो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की फाइल हो गई और एक लाइब्रेरी की फाइल हो गई। तो जब दो फाइल को कंबाइन कर रहे हैं, मतलब कलेक्ट कर रहे हैं फाइल्स को और एज अ होल देख रहे हैं, तो वो क्या हो गया? डेटाबेस। तो I hope आप रिकॉल कर पा रहे हो। कौन कौन सी टर्म्स रिकॉल कर पा रहे हो? एक हो गया फील्ड जो क्या था? Collection of characters. Second हो गया रिकॉर्ड जो कि क्या है, कलेक्शन ऑफ फील्ड्स। थर्ड हो गया क्या सर, फाइल, जो कि क्या था, कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स, मतलब ये कंप्लीट जो भी चीज दी हुई है ये पूरा क्या हो गया, एक फाइल हो गया। और कलेक्शन ऑफ फाइल्स क्या हो गया सर, अपने लिए डेटाबेस हो गया। सो आई होप ये बेसिक चीज मैं पहले पढ़ा चुका हूं, अभी यहाँ पे बस लिख के आपको रिवाइज करा दिया, एक बार रिकॉल करवाने की कोशिश करी। अब अपन आएंगे आज के अपने टॉपिक पे जिसका नाम क्या है, RELATIONAL DATABASE MODEL। ठीक है, अब ये RELATIONAL DATABASE MODEL होता क्या है उसे अपन अच्छे से डिस्कस करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स क्या लिखा है, this model allows collection of records, मतलब कलेक्शन ऑफ क्या हो रहा है, रिकॉर्ड्स हो रहा है। देख सकते हैं ऊपर कलेक्शन हो रहा था रिकॉर्ड का, आपके सामने यहाँ पे दो रिकॉर्ड पूरे प्रेजेंट किए गए, राइट। आप इस फाइल में देखेंगे तो इस फाइल में भी दो रिकॉर्ड प्रेजेंट किए गए। सो क्या बोल रहा है sir, this model allows collection of records, sir records को कलेक्ट कर पा रहे, लेकिन कैसे, in a tabular structure, table के फॉर्म में, right. So table, tabular structure is the key point. Sir यहां पे रिकॉर्ड्स को कलेक्ट कर रहे हैं किसमें, टेबुलर स्ट्रक्चर में, वेयर ईच रिकॉर्ड कंटेन्स। अब आपको पता है रिकॉर्ड किससे बनता है सर, फील्ड से बनता है। किससे बनता है रिकॉर्ड, फील्ड से बनता है। तो क्या लिखा है, where each record contains some fields defining what, nature of data stored in that table. अब आप देखो फील्ड्स में बता रहे हैं सर नेचर ऑफ डेटा क्या है, एक जगह नंबर रोल नंबर आ गया, एक जगह नेम आ गया, मोबाइल नंबर आ गया, एड्रेस आ गया। तो आई होप ये चीज समझ में आ रही है। कुछ नहीं किया यहाँ पे, ये जो पूरी टेबल है इसको समराइज करके लिख दिया है। वापस से सब एक बार मेरे साथ रीड कर लेना। अपन यहाँ पे क्या कर रहे हैं सर, इस मॉडल में कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स कर रहे हैं। किस में कर रहे हैं, एक टेबुलर स्ट्रक्चर में, एक टेबल के स्ट्रक्चर में कर रहे हैं, जिसमें क्या है सर, रिकॉर्ड्स क्या कंटेन कर रहे हैं, फील्ड्स कंटेन कर रहे हैं। रिकॉर्ड्स क्या कर रहे हैं, फील्ड्स कंटेन कर रहे हैं, जो क्या डिफाइन कर रहा है कि अपन कौन सा डेटा उसमें स्टोर कर रहे हैं, कैसा डेटा उसमें स्टोर कर रहे हैं। So I hope first point एकदम अच्छे से आपको समझ में आ गया, कंफर्टेबल है। सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है, record is one instance of set of fields in a table. ये वही चीज बोल रहा है कि रिकॉर्ड क्या है सर, कलेक्शन ऑफ फील्ड्स है इन अ टेबल। रिकॉर्ड क्या शो करता है, कलेक्शन ऑफ फील्ड शो करता है in a table. So I hope first two points एकदम अच्छे से समझ में आ गया स्टूडेंट्स, कोई दिक्कत नहीं आ रही आपको। चलूं आगे, ओके, अब मैं आगे बढ़ूं उसके पहले एक बार आप देख लीजिए आपकी बुक पे भी सब आ जाएंगे। बुक में बुक नंबर पेज नंबर 10.16, 10.16 पे आ जाएंगे, जिसमें अपन किस पे, RELATIONAL DATABASE MODEL। आप देखेंगे फर्स्ट पॉइंट जो अभी पढ़ा है वही सेम रिपीट किया है, यहाँ पे कुछ नया नहीं है। सो ये क्या है, कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स, किसमें, टेबुलर स्ट्रक्चर में, जहां पे ईच रिकॉर्ड क्या कंटेन कर रहा है, सम फील्ड्स, जो क्या बता रहे हैं, nature of data stored, comfortable. और रिकॉर्ड क्या हो गया, instance of set of fields. Record क्या हो गया, एक कलेक्शन है किसका, सेट ऑफ फील्ड्स का। So I hope first two points एकदम क्लियर है, कुछ इसमें डिफिकल्टी नहीं आ रही है। चलें आगे, फाइन ग्रेट। अब देखिए आगे क्या लिखा है, Three key terms, three key terms are used extensively in relational database models. अब बात करें की टर्म्स की जिसको अपन एक्सटेंसिवली यूज करते हैं RELATIONAL DATABASE MODEL में, मतलब जब ये रिलेशनल मॉडल को एक्सप्लेन करते हैं तो ये टर्म्स को यूज किया जाता है। अब वो तीन टर्म्स कौन सी है स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं। फर्स्ट टर्म बोला गया है रिलेशन, सेकंड टर्म है एट्रीब्यूट्स एंड थर्ड टर्म है डोमेन। बहुत ध्यान से सुनिएगा। फर्स्ट क्या है? रिलेशन। रिलेशन क्या है? कुछ नहीं सर, जो टेबल है बनाई है जिसमें रोज एंड कॉलम्स है उसी को रिलेशन बोला गया है। सो क्या है relation? Relation is defined as table. जो टेबल बनाई है सर उसी को क्या बोला गया है? रिलेशन बोला गया। तो देखो मैंने ऊपर आप लोगों के लिए लिख के रखा है कि ये जो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की फाइल है, इस फाइल को और किस नाम से जान सकते हैं सर? टेबल बोल सकते हैं या रिलेशन बोल सकते हैं। I hope you are comfortable, समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? ग्रेट। सो क्या लिखा है? A relation is defined as a table with rows and columns. Comfortable? Okay. Attributes क्या होते हैं? मैंने आपको बताया था फील्ड्स, फील्ड्स का ही दूसरा नाम क्या है? एट्रीब्यूट्स है। तो क्या लिखा है? The named columns. अब ये कॉलम्स, नेम्ड कॉलम्स कौन से हो गए? यहां पे हो गया एड्रेस का कॉलम, यहां हो गया मोबाइल नंबर का कॉलम, यहां हो गया नेम का कॉलम, रोल नंबर का कॉलम, यहां हो गया serial number, book name, book ID, roll number. ये सब क्या है सर? कॉलम्स है, राइट। कॉलम्स के नेम को ही क्या बोला जाता है सर? एट्रीब्यूट्स, जो कि और कुछ नहीं फील्ड्स है। तो क्या लिखा है यहां पे? The named columns of the table are called as attributes. Comfortable. Fields को क्या बोला जाता है? एट्रीब्यूट्स। और फील्ड्स क्या शो कर रही है? कैरेक्टर्स का कलेक्शन। ये तो याद ही होगा आप सबको। फाइन, चलें आगे। फाइन, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या रहा है सर? डोमेन। डोमेन क्या बोल रहा है? It refers to the set of values that a attribute can take. मतलब सर अब सपोजिंगली मेरा एक एट्रीब्यूट है यहां पे मोबाइल नंबर, यहां पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, जस्ट अ सेकेंड मैं अच्छे से आपको बता देता हूं। यहां पे मेरा ये एट्रीब्यूट है मोबाइल नंबर। ये एट्रीब्यूट कौन सा है? Mobile number. अब मोबाइल नंबर क्या वैल्यूज ले सकता है सर? वो सिर्फ नंबर ले सकता है, राइट। क्या ले सकता है? सिर्फ नंबर ले सकता है। तो डोमेन स्पेसिफाई करता है आप क्या चीज एंटर कर सकते हैं एक पर्टिकुलर फील्ड में। अब नेम में सर आप सिर्फ कैरेक्टर्स में अल्फाबेट्स या लेटर्स एंटर कर सकते हैं, आप नंबर्स एंटर नहीं कर सकते। तो आप डिफाइन कर रहे हैं डोमेन में कि आप क्या चीज एक पर्टिकुलर फील्ड में एंटर कर सकते हैं, what a particular field can accept and what a particular field cannot accept. So that is what domain. So वापस से पढ़ लेना बेटा, डोमेन क्या है? Set of values that attributes can take. Attributes मतलब क्या हो गया? Fields. So set of values that attributes can take is what your domain. I hope domain भी अच्छे से समझ में आ गया। सो अगर आप देखते वापस से अपनी बुक पे तो यही चीज लिखी है, थ्री की टर्म्स आपके सामने है। First relation, second attribute, third domain. Relation को क्या बोला गया? टेबल्स हो गई with columns and rows. Attributes क्या हो गए? कॉलम्स हो गए, जिनको अपन किस नाम से बुलाते हैं? एट्रीब्यूट्स। अदर नेम क्या हो गया? फील्ड्स। एंड डोमेन क्या हो गया? जो value, set of values attribute can take, that is what domain. So I hope यहां तक आप सब एकदम अच्छे से कंसेप्चुअली क्लियर हो गए।
सबसे पहले अपन ने डिफाइन कर लिया, फिर अपन ने क्या बोला कि थ्री की टर्म्स कौन सी अपन एक्सटेंसिवली यूज करते हैं वो बता दी, रिलेशन हो गया, एट्रीब्यूट हो गया एंड डोमेन हो गया। चलो स्टूडेंट्स अब बढ़ते हैं आगे। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या रहा है अपना, देखिए क्या लिखा है। All relations tables in a relational database have to adhere to some basic rules. बेटा सिर्फ एक टेबल बनाने से वो रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं बनेगा। एक टेबल जब ये सर्टेन क्राइटेरिया जो अपन बोलने वाले बताने वाले अगर वो सेटिस्फाई करेगी तभी उसे अपन क्या बोलेंगे, रिलेशनल टेबल माना जाएगा। जो चीज बोल रहा हूं ध्यान से समझना, टेबल को ध्यान से सुनना क्या लिखा है, टेबल को रिलेशनल डेटाबेस में ये जो बेसिक रूल्स अभी मैं बताने वाला हूं वो सेटिस्फाई करने जरूरी है, तभी वो relational database management system consider किया जाएगा, नहीं तो वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो अब क्वेश्चन क्या है कि टेबल को कौन से रूल्स फॉलो करने जरूरी है। आर यू विथ मी? वापिस से टेबल्स को कौन से रूल्स फॉलो करने जरूरी है, तो बेटा बेसिकली आप देख सकते हैं तीन रूल्स दिए गए, first, second and third. So ये तीन रूल्स जो अब अपन डिस्कस करेंगे वो फॉलो होगा तो ही वो आरडीबी, आरडीबीएमएस का पार्ट बनेगा। तो अब देखो क्या है फर्स्ट रूल। फर्स्ट रूल क्या बोल रहा है कि the ordering of columns is immaterial in a table. Ordering का मतलब आप लिख लेना पोजीशन। बेसिकली ऑर्डरिंग का मतलब क्या होता है, position. Position of column is immaterial in table. अब आप देखो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में रोल नंबर का क्या है सर, ऑर्डर नंबर 1 है, सबसे पहले रोल नंबर का कॉलम है। लेकिन यही लाइब्रेरी का अगर मैं टेबल देखता हूं तो उसमें रोल नंबर का लास्ट है। तो मतलब ऑर्डरिंग जो है टेबल में कॉलम्स का वो इररेलेवेंट है, वो इमटीरियल है, उससे कुछ मतलब नहीं है, आप कोई भी पोजीशन में उस कॉलम को रख सकते हैं। सो फर्स्ट पॉइंट क्लियर हुआ। क्या बोल रहा है first point, ordering of columns is immaterial in a table, right. कोई भी पोजीशन में आप उस कॉलम को रख सकते हैं, कोई भी ऑर्डर में उस, अ, कॉलम को आप रख सकते हैं। I hope you are comfortable till here. चले आगे, सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है स्टूडेंट? सेकंड पॉइंट बोल रहा है there can not be identical record in a table. अब इसका मतलब क्या है सर, ये जो फर्स्ट कंप्लीट रिकॉर्ड है वो हूबहू वापस से रिपीट नहीं हो सकता। सर हो सकता है नेम रिपीट हो जाए लेकिन पूरा का पूरा रिकॉर्ड एज इट इज वापस से रिपीट नहीं हो सकता। सर अगर एक बार रोल नंबर 1 आ गया है, एक बार अगर रोल नंबर 1 आ गया है तो वापस से रोल नंबर 1 नहीं आ सकता, फिर वो रोल नंबर 2 ही आएगा। जो चीज बोल रहा हूं समझ में आ रहा है? सो क्या बोला है, there can not be completely identical record in a table. मतलब जो ऊपर रिकॉर्ड में सारी की सारी फील्ड्स थी सेम की सेम, ए टू जेड हर एक चीज सेम होके वापस से रिकॉर्ड नहीं बन सकता। Are you getting my point? उसका मतलब मैंने एक एग्जांपल के थ्रू क्या बताया, two students can not have the same roll number. Sir अगर ऊपर रोल नंबर 1 है तो नीचे वापस से 1 रिपीट नहीं हो सकता। तो आई होप कंसेप्ट समझ में आ रहा है, सिंपल है, ठीक है। एकदम आइडेंटिकल सेम रिकॉर्ड्स नहीं हो सकता, हो सकता है नेम रिपीट हो जाए लेकिन हर फील्ड सेम हो, वो पॉसिबल नहीं है। कंफर्टेबल टिल here. चलें आगे।
थर्ड पॉइंट क्या बोलता है, each record will contain only a single value of its attributes. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब बेटा आप देखो, single value of its attributes का मतलब क्या है, मोबाइल नंबर एक एट्रीब्यूट है। मोबाइल नंबर क्या है, एक एट्रीब्यूट है। अब जो स्टूडेंट का मोबाइल नंबर है, हो सकता है उसके पास में दो नंबर हो, बट एक ही नंबर ले सकते हैं, एक ही मोबाइल नंबर ले सकते हैं, ऑब्लिक करके अपन दूसरा मोबाइल नंबर यहां पे नहीं लिख सकते। जो चीज मैं बोल रहा हूं समझ में आ रहा है। It can not have multiple values, it can not have what, multiple values. दो मोबाइल नंबर एक फील्ड में नहीं आ सकते सर, एक फील्ड में सिर्फ सिंगल वैल्यू ही आएगा, मतलब एक ही मोबाइल नंबर आएगा। तो एकदम अच्छे से मैं आपको चीज समझा रहा हूं, कोई डिफिकल्ट नहीं है इसमें। तीन कौन से रूल है सर? पहला, कोई भी पोजीशन हो सकता है कॉलम का। सर दूसरा, सेम आइडेंटिकल रिकॉर्ड्स एक टेबल में होने पॉसिबल ही नहीं है। और सर तीसरा कि हर एट्रीब्यूट में सिंगल वैल्यू रहेगी, मल्टीपल वैल्यूज नहीं आ सकती। ये क्या है सर? ये बेसिक रूल्स है जो किसे फॉलो करने जरूरी है सर? एक टेबल को फॉलो करने जरूरी है। किसमें सर? RELATIONAL DATABASE MANAGEMENT SYSTEM में। ठीक है, तो देखिए चलिए आते हैं अपन अपनी बुक पे। बुक में भी आपको यही चीज मिलेगी। क्या मिला है सर कि जितने भी टेबल्स हैं उनको बेसिक रूल्स के साथ अधेर करना है। पहला क्या है कि ordering of columns is immaterial. अब आप चाहे तो यहाँ पे ऑर्डरिंग का मतलब लिख सकते हैं। ऑर्डरिंग का मीनिंग स्टूडेंट्स क्या हो गया? पोजीशन। पोजीशन लिख सकते हैं ऑर्डरिंग में। ठीक है, second, there can not be two, there can not be identical records, हूबहू सेम रिकॉर्ड्स नहीं हो सकते टेबल में। एंड लास्ट क्या बोला, जो रिकॉर्ड है each record will contain single value for each of its attribute. Sir attribute में सिंगल वैल्यू ही आएगा। एग्जाम्पल में लिख लो, मोबाइल नंबर में only one mobile number, only one mobile number. ठीक है स्टूडेंट्स, सो आई होप एकदम आप अच्छे से समझते जा रहे हैं मेरे साथ RELATIONAL DATABASE MODEL बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। चीज़ क्या है कि यहाँ पे टेबल्स के फॉर्म में प्रेजेंट किया जाता है जिसमें रोज और कॉलम्स होती है, और अब अपन आगे बढ़ेंगे कि वो कैसे वर्क करता है, थोड़ा अभी अपन आगे समझेंगे। ठीक है, सो अभी तक तो यही हुआ कि अपन ने पढ़ा कि टेबल्स है, टेबल्स को बनाने के थोड़े रूल्स होते हैं और वो रूल्स को अपन को फॉलो करना जरूरी है। कंफर्टेबल टिल हियर? शुरू करें आगे, चलिए ग्रेट, आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे स्टूडेंट्स। अब ध्यान से समझना, अ रिलेशनल डेटाबेस, अब डेटाबेस है मतलब उसमें क्या होगी, बहुत सारी फाइल्स होगी। ध्यान से समझना, डेटाबेस है तो उसमें क्या होगा, डेटाबेस क्या था, कलेक्शन ऑफ फाइल्स था। तो क्या लिखा है, a relational database contains multiple tables. Multiple tables क्या हो गई, मल्टीपल फाइल्स। अपने एग्जाम्पल में कौन सी हो गई मल्टीपल फाइल्स, एक स्टूडेंट की रजिस्ट्रेशन फाइल हो गई, एक लाइब्रेरी फाइल हो गई। समझ में आ रहा है? With all tables connected by one और मोर कॉमन फील्ड्स। अब ध्यान से सुनना बेटा, मैं एक टेबल की रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर सकता हूं दूसरी टेबल के साथ। मेरे गिवन केस में मैं स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टेबल की एक रिलेशनशिप, अब RELATIONAL DATABASE MODEL है, नाम से समझना, RELATIONAL DATABASE MODEL मतलब अपन रिलेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं एक टेबल का रिलेशन दूसरी टेबल के साथ एस्टैब्लिश कर सकता हूं बाय वन और मोर कॉमन फील्ड, मतलब दोनों में जो कॉमन फील्ड होगी उसके थ्रू मैं एक रिलेशन एस्टैब्लिश कर सकता हूं।
अब आप चीज समझिएगा कि आप देखेंगे कि स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में रोल नंबर एक फील्ड है एंड लाइब्रेरी में भी रोल नंबर एक फील्ड दी हुई है। Are you getting my point? You will get roll number attribute in student registration and you will get roll number attribute in library also. So ये दोनों की क्या हो गई, कॉमन फील्ड हो गई। तो ये दोनों को अपन टेबल को लिंक किसके थ्रू कर सकते हैं, रोल नंबर के थ्रू कर सकते हैं। Are you getting my point? वापस से पढ़ना क्या लिखा है कि भाई इस डेटाबेस में जो मल्टीपल टेबल्स होगी उन्हें अपन कनेक्ट कर सकते हैं वन और मोर कॉमन फील्ड को, और इस फील्ड को क्या बोला जाता है, बेसिकली प्राइमरी की बोला जाता है। देखिए अभी अपन पढ़ेंगे आगे समझ में आएगा आपको क्या लिखा है। फॉर ईच टेबल, हर टेबल के लिए one of the fields is identified as primary key. Let's take example of what student registration. मैंने स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में आप देख सकते हैं यहां पे रोल नंबर को क्या बना दिया, प्राइमरी की बना दिया है। मैंने स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में रोल नंबर को क्या बनाया, प्राइमरी की बनाया। बट सवाल उठता है सर आपने रोल नंबर को प्राइमरी की क्यों बनाया, आपने नेम को प्राइमरी की क्यों नहीं बनाया? ध्यान से सुनना, सवाल क्या उठता है सर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में आपने रोल नंबर को प्राइमरी की बनाया, सर आपने नेम को प्राइमरी की क्यों नहीं बनाया? तो उसका जवाब क्या है, क्योंकि रोल नंबर एक यूनिक आइडेंटिफायर है, एक यूनिक चीज है। रोल नंबर हर रिकॉर्ड में क्या होगा, अलग होगा, यूनिक होगा, इसलिए अपन ने रोल नंबर को क्या बनाया, प्राइमरी की बनाया। सर नेम तो अगर ऊपर राम है तो पॉसिबिलिटी थी कि नीचे भी दूसरे स्टूडेंट का नाम राम निकले, तो वो यूनिक नहीं होता। तो यूनिक क्या चीज है sir, unique is roll number. तो इसलिए मैंने रोल नंबर को क्या बनाया सर, मेरे केस में प्राइमरी की बनाया। Are you getting my point? So क्या लिखा है, for each table one of the fields is identified as primary key which is unique identifier for each record in the table. अब हर रिकॉर्ड का, रिकॉर्ड 1 ये पूरा एक रिकॉर्ड है, ये दूसरा रिकॉर्ड है, ये दोनों रिकॉर्ड में ये रोल नंबर 1 एक यूनिक आइडेंटिफायर है ऑफ द एंटायर रिकॉर्ड। मतलब अगर पूरे रिकॉर्ड को आपको रिकॉग्नाइज करना है तो रोल नंबर 1 के थ्रू आप इजीली कर सकते हो, क्योंकि वो यूनिक है, वो रिपीट नहीं होगा कभी भी। सो पहला पॉइंट, आई होप ये जो सिखा रहा हूं, समझ, समझा रहा हूं आपको अच्छे से समझ आ रहा है स्टूडेंट्स, कंफर्टेबल टिल हियर? चले आगे, फाइन। फिर आगे क्या लिखा है, Keys are commonly used to join or combine data from two or more tables. अब बेटा एक लाइब्रेरी टेबल है, ठीक है। अब जो लाइब्रेरी टेबल है, समझो जो लाइब्रेरियन है, जो लाइब्रेरी का, अ, टेबल में एंटर कर रहा है, अगर उसको, अगर उसे स्टूडेंट का नेम और मोबाइल नंबर जानना है, चाहिए, तो बेटा उसे यहां पे अलग से उसकी फील्ड बनाने की जरूरत नहीं है। ध्यान से सुनना, लाइब्रेरी टेबल में आपको अलग से स्टूडेंट के नेम की और मोबाइल नंबर की फील्ड बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपको वो चाहिए तो आप डायरेक्टली इस टेबल को रोल नंबर से क्या कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। यूजिंग प्राइमरी की क्या कर सकते हैं, जो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की प्राइमरी की है उसे आप क्या कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। और जैसे ही आप लिंक करेंगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा, उसका नेम और मोबाइल नंबर आ जाएगा। तो यही चीज बोल रहे हैं सर, हम कीज को यूज क्यों कर रहे हैं, टू ज्वाइन और combine data from two और मोर टेबल्स। दो टेबल्स को ज्वाइन करने के लिए, एक टेबल को अगर कोई डेटा चाहिए तो दूसरी टेबल से लेने के लिए सर हम क्या कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं। Are you getting the concept? जो चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं आपको समझ में आ रही है स्टूडेंट्स, राइट? सो ये चीज हो गई। आगे क्या लिखा है, if primary key of one table is used in another table to access the former then it is called as foreign key. अब बेटा एक चीज बताओ, लाइब्रेरी में अपन रोल नंबर को यूज कर रहे हैं, रोल नंबर को यूज कर रहे हैं to access what, student registration table. तो ये रोल नंबर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के लिए था प्राइमरी की, बट यही रोल नंबर लाइब्रेरी के लिए क्या बन गया, फॉरेन की। ये रोल नंबर लाइब्रेरी टेबल के लिए क्या बन गया, फॉरेन की। ध्यान से समझना क्या लिखा है, if primary key of one table, primary key of one table क्या हुई अपने केस में, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की प्राइमरी क्या हो गई, roll number, is used to in another table. Upon use करें अनदर टेबल मतलब कहां पे यूज करें, लाइब्रेरी में, टू एक्सेस द फॉर्मर, क्या एक्सेस करने के लिए, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन एक्सेस करने के लिए, then it is called as foreign key. मतलब यहां पे रोल नंबर को क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स, अपन फॉरेन की बोलेंगे। मतलब लाइब्रेरी में अलग से अपन को डेटाबेस किसका मेंटेन करने की जरूरत नहीं, डेटा किसका डालने की जरूरत नहीं, नेम, स्टूडेंट नेम और मोबाइल नंबर डालने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर सर डेटा चाहिए तो वो कहां से आ जाएगा, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टेबल से आ जाएगा। कहां से आ जाएगा, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टेबल से आ जाएगा। आई होप एकदम कंसेप्चुअली आप क्लियर हो रहे हैं। और फिर बहुत इंपॉर्टेंट है sir, examples of relational database क्या हो गए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस हो गया, माई एसक्यूएल हो गया, ओरेकल हो गया। ये नाम याद रखना स्टूडेंट्स, ये बन सकते, पूछ सकते, माई एसक्यूएल किसका एग्जाम्पल है, so it is example of relational database management system. Are you getting my point? ये किसका एग्जाम्पल है, relational database management system. Oracle भी किसका एग्जाम्पल है, आरडीबीएमएस का ही एग्जाम्पल है। फाइन, तो चलिए आ जाते हैं अपनी बुक में। बुक में क्या लिखा है वही चीजें अपन को मिलेगी। और relational database contains multiple tables. अभी अपन ने देखा था दो टेबल थी, एक स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन की थी और एक लाइब्रेरी की थी। And connected by one और मोर कॉमन फील्ड्स। कौन सी फील्ड से अपन ने कनेक्ट किया था, रोल नंबर से कनेक्ट किया था। For each table one field is identified as primary key which is unique identifier for the each record. अपन ने देखा था रोल नंबर क्या थी, प्राइमरी की थी, जो यूनिकली आइडेंटिफाई करी थी कंप्लीट रिकॉर्ड को, क्योंकि हर रिकॉर्ड में रोल नंबर क्या होगा सर, अलग होगा, ठीक है, इसलिए रोल नंबर को क्या बनाया, प्राइमरी की। कीज, ये प्राइमरी की क्यों यूज की जाती है, टू ज्वाइन और combine data from two और मोर टेबल्स। अब लाइब्रेरी में अगर आपको लाइब्रेरी, लाइब्रेरियन को अगर डेटा चाहिए किसका सर, स्टूडेंट के नेम का, तो वो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फाइल से आ सकता है। कैसे? क्योंकि मैंने कंबाइन कर दिया सर किसको, लाइब्रेरी की फाइल को स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की फाइल से, मैंने कंबाइन कर दिया स्टूडेंट्स किसको, वापस से सुन लेना, मैंने कंबाइन कर दिया लाइब्रेरी की फाइल को, मैंने कंबाइन कर दिया सर किसको, लाइब्रेरी की फाइल को किससे, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन की फाइल से, by using what sir, roll number field. तो जो चीज़ बोल रहा हूँ समझ में आ रहा है आप सबको अच्छे से। And if the primary key of one table is use in another table then it is called as foreign key. मतलब रोल नंबर प्राइमरी की हो गया किसका, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टेबल का, बट वही रोल नंबर फॉरेन की बन गया किसका, लाइब्रेरी का। Are you getting my point? And popular examples क्या हो गए, Microsoft Access, MySQL and Oracle. अब ये जो एग्जाम्पल है, यहाँ पे एक और एग्जाम्पल दिया, आप इसे रीड कर सकते हैं, सेम कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, बट जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया वो सिंपल था और इजी टू अंडरस्टैंड था, तो I hope आप वो एग्जाम्पल समझ गए होंगे, राइट। चलिए आ जाते वापस से अपने प्रेजेंटेशन पे। अब जो मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ वो क्या है, एडवांटेजेस ऑफ RDBMS। ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट और इस पे बेस्ड आपका एमसीक्यू बन सकता है, राइट। तो ध्यान से समझ लेना, एडवांटेज क्या है सर, डेटा शेयरिंग। आप देख सकते हैं डेटा शेयरिंग होता है सर, लाइब्रेरी को अगर डेटा चाहिए तो किसके, किससे लिंक कर सकते हैं अपन, उसे लिंक कर सकते हैं स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टेबल से लिंक कर सकते हैं। Are you getting my point? And moreover सारा डेटा याद करो डीबीएमएस में कहाँ स्टोर होता है, सेंट्रली स्टोर होता है, तो डेटा में रिडंडेंसी कम होगी क्योंकि एक जगह स्टोर हो रहा है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या हो गया, डेटा एक तो शेयर हो सकता है, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का डेटा कहाँ शेयर कर सकते हैं, लाइब्रेरी के कनेक्ट करके शेयर कर सकते हैं, first point. Secondly minimising data redundancy. अब सर यहाँ पे मेरे को अलग से नेम और मोबाइल नंबर एंटर करने की जरूरत नहीं है सर। क्यों? क्योंकि मैं प्राइमरी की से दोनों टेबल्स को क्या कर पा रहा हूँ, कनेक्ट कर पा रहा हूँ। इसकी वजह से डेटा का डुप्लीकेशन भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है, minimising what, data redundancy. Next point क्या बोल रहा है, प्रोग्राम एंड फाइल कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है सर? अब आप देखोगे मोबाइल नंबर का फॉर्मेट प्री डिफाइंड है, राइट। अब हो सकता था मैं यहाँ पे प्लस नाइन वन लगा देता फॉर्मेट में, तो हर मोबाइल नंबर के आगे पहले अपने आप प्लस नाइन वन लिख के आता। डेट की अगर एट्रीब्यूट होता, अगर डेट का एट्रीब्यूट होता तो वहां पे मैं दे देता D D M M Y Y. तो ये पहले से क्या कर सकते हैं अपन, डिफाइन कर सकते हैं। इसलिए क्या रहेगी, जो भी अपनी फाइल बन रही है उसमें कंसिस्टेंसी रहेगी। Are you getting my point? सबका फॉर्मेट सेम रहेगा। अब ये चीज मैं क्यों बताया, क्योंकि ये एमसीक्यू में क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन जनरली ट्रिकी रहेगा, पूछेंगे बताओ इनमें से कौन सा एडवांटेज नहीं है, which of the following is not the advantage of D B, RDBMS, और उसमें लिख देंगे ये डेटा रिडंडेंसी। वो लोग मिनिमाइजिंग वर्ड स्किप कर देंगे, they will write only what, data redundancy. अब स्टूडेंट क्या करेगा, उसको एडवांटेज मान लेगा। सो बेसिकली ध्यान समझ, ध्यान से समझना, data redundancy is not advantage. Advantage क्या है, मिनिमाइजिंग डेटा रिडंडेंसी। ध्यान से समझना, एडवांटेज क्या है, मिनिमाइजिंग डेटा रिडंडेंसी। सो अगर क्वेश्चन बनता है which of the following is not the advantage of RDBMS, and if they have given these three options, but यहां पे उनने मिनिमाइजिंग वर्ड नहीं लिखा, उनने फर्स्ट ऑप्शन दिया डेटा शेयरिंग, सेकंड ऑप्शन दिया डेटा रिडंडेंसी, एंड थर्ड दिया program and file consistency. So your, your answer will be Data redundancy. Data redundancy is not advantage of what? RDBMS. What is the actual advantage? The advantage is what? Minimizing data redundancy. मतलब अगर minimizing word है साथ में तो ही वो एडवांटेज बनेगा, नहीं तो वो एडवांटेज नहीं होगा। तो आई होप इसके साथ में आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इसमें एक ही चीज़ दिमाग में बिठा लेना कि टेबल के फॉर्म में होता है, टेबल में सर एट्रीब्यूट्स होते हैं, डोमेन डिफाइन किया जाता है, यस ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। फिर टेबल के रूल्स होते हैं, वो अपन को रूल्स याद होने चाहिए। रूल्स के बाद में अपन बताएंगे हर टेबल में एक प्राइमरी की होगी जो यूनिक आइडेंटिफायर होगी, जो यूज करेंगे अपन कहां पे लिंक करने में एक टेबल को दूसरी टेबल से। Are you getting my point? और जो प्राइमरी की एक टेबल में यूज कर रहे हैं, वो जो एक टेबल की प्राइमरी की है जो दूसरी टेबल में यूज की जा रही है उसे अपन क्या बोलेंगे? फॉरेन की बोलेंगे। और इसके साथ बहुत अच्छे से अपना ये टॉपिक क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, कवर हो रहा है। ठीक है, अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और नेक्स्ट अपन मॉडल लेंगे जिसका नाम है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डेटाबेस मॉडल। ठीक है, चलो see you all in the next lecture. Take care, bye bye and happy studying.